Hello, good morning class seven. हम लोग कर रहे थे आपका पाठ नौ, जीवन का लक्ष्य। और हम इसके कर रहे थे दीर्घ प्रश्न उत्तर। दीर्घ प्रश्न उत्तर पे हमें प्रश्न नंबर चार तक ख़त्म हो गया है बच्चों। आज हम प्रश्न नंबर पाँच करेंगे। प्रश्न नंबर पाँच देखिए क्या है। रोहित ने क्या शंका जताई थी? शंका मतलब उसको क्या डाउट था? उत्तर, आप कहते हैं कि भारत सन 2020 तक विकसित राष्ट्र बन जाएगा, पर क्या निरंतर बढ़ती जनसंख्या जनसंख्या और बेरोजगारी इसे संभव होने देगी? रोहित को ये शंका थी, ये टेंशन थी कि डाउट था उसको कि आप कहते हैं कि 2020 तक हमारा देश विकसित हो जाएगा, लेकिन जो हमारी जनसंख्या है वो निरंतर बढ़ती जा रही है और बेरोज़गारी बढ़ती जा रही है। जब जनसंख्या ज़्यादा है तो बेरोज़गारी भी ज़्यादा है। तो क्या इन दो बहुत बड़ी वजहों की वजह जो है ये हमारे देश को विकसित होने देंगी? प्रश्न नंबर छः, ऊँचा लक्ष्य पाने में आने वाली बाधाओं को हम किस प्रकार पराजित कर सकते हैं? हमारी ज़िंदगी में जो भी बाधाएँ आती है, मुश्किल आती है, उसे हम कैसे पार कर सकते हैं? जब हम कुछ ऊँचा लक्ष्य साधेंगे, जब हम कोई बड़ा काम करने की सोचेंगे तो उसमें बाधाएँ तो आनी है, लेकिन हम उनको पार कैसे करेंगे, उन्हें पराजित कैसे करेंगे? उत्तर है, हमें कठोर परिश्रम और उत्कृष्ट कार्यों से इसे इन्हें पराजित करना होगा। हमें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी होगी और अच्छे कर्म रखने होंगे, जिसकी वजह से हम इन्हें पराजित कर पाएँगे। विघ्न बाधाओं से व्यक्ति को पराजित नहीं होना चाहिए। अपने लक्ष्य को पाने के लिए रास्ते में जो भी मुश्किल आए उससे व्यक्ति को कभी भी हारना नहीं चाहिए। प्रश्न नंबर सात है, महात्मा गांधी ने क्या किया था? पूछा जा रहा है महात्मा गांधी ने ऐसा क्या किया था कि वो इतने महान व्यक्ति बन चुके थे? उत्तर है, महात्मा गांधी ने राजनीतिक सिद्धांत को सत्य, अहिंसा और निस्वार्थ भावना में ढालते हुए ब्रिटिश शासकों के विरुद्ध अपनी लड़ाई छेड़ दी थी। देखिए, महात्मा गांधी ने राजनीतिक सिद्धांतों को सत्य, सच बोलो और अहिंसा बिना लड़ाई झगड़े के अपने काम को करो और निस्वार्थ किसी लालच के बिना अपने काम करने को अपनी ढाल बनाई थी, अपना एक हथियार बनाया था और जो ब्रिटिश लोग थे हमारे देश में, उनके खिलाफ एक लड़ाई छेड़ दी थी। देखो बच्चों, इसका आज ग्रामर का हम लोग पहला क्वेश्चन कर लेते हैं। पहला आपका प्रश्न है, क्रियाओं की पहचान सकर्मक या अकर्मक क्रिया के रूप में करो। सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया क्रिया के दो दो भेद होते हैं। वर्ब होता है ना, क्रिया, उसके दो भेद हैं, एक है सकर्मक, एक है अकर्मक। सकर्मक जिस पे काम हो रहा हो और अकर्मक क्रिया वो जिस पे काम नहीं हो रहा हो। तो हमें इन शब्दों में ढूंढना है सकर्मक क्रिया कौन सी है और अकर्मक क्रिया कौन सी है। देखिए, हमेशा बड़ा बड़ा सोचो, सोचना अकर्मक क्रिया है, इसमें कोई काम नहीं हो रहा है। उन्होंने हमें पाठ पढ़ाया, इसमें काम हो रहा है, इसलिए ये सकर्मक क्रिया है, पढ़ाने का काम हो रहा है। उसने युवा अवस्था में कदम रखा, सकर्मक क्रिया है, कदम रखा, एक साल और बढ़ गया। सन 2020 तक भारत उन्नत राष्ट्र बनेगा, सकर्मक क्रिया है, क्योंकि कहा जा रहा है 2020 तक हमारा देश एक उन्नत राष्ट्र बन जाएगा, इसमें काम होगा इसको उन्नत बनाने के लिए। रास्ते में अनेक बाधाएं आएंगी, सकर्मक क्रिया, हम लोग जो भी लक्ष्य साधेंगे उसको पाने में मुश्किलें आएंगी, मतलब जो भी बनना जाए बनना चाहेंगे, अपने रास्ता चुनेंगे, उसको पूरा करने के लिए हमें मेहनत करनी होगी। बच्चे खूब हंसे, हंसना अकर्मक क्रिया है। तो आज आपका होमवर्क यही रहेगा बच्चों, और सैटरडे को आप लोग इसको करके मुझे सबमिट कर देंगे। तब तक के लिए घर पे रहिए, सेफ रहिए, खुदा हाफिज़।